नमस्कार दोस्तों, इस वक्त अगर आप इंडियन स्टॉक मार्केट की बात करें तो जो स्मॉल कैप कंपनियां हैं उसमें हमको भीषण तेज़ी दिखाई दे रही है। इसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी वन वीक पहले ही बता दिया था कि जो भी स्मॉल कैप सेक्टर की कंपनियां हैं, जो भी आपके रडार पर हैं, आप उन पर नज़र बना कर कर रखें, अच्छे मूवमेंट आपको यहाँ पर दिखाई दे सकते हैं। तो आज हम यहाँ पर कुछ स्टॉक स्पेसिफिक बात करने करेंगे, जिसमें एक स्टॉक है एच बी एल पावर, जिसने बीते कुछ दिनों में अच्छे खासे रिटर्न अपने निवेशकों को बना कर दिए हैं और कंपनी के अंदर हमको नया हाई लगता हुआ दिखाई दिया है। उसके अलावा तीन स्टॉक्स के बारे में और बात करेंगे जहां पर तेज़ी की उम्मीद दिखाई दे रही है और इस स्टॉक में आप ट्रेडिंग के ज़रिए कुछ प्रॉफिट भी जनरेट कर कर चल सकते हो। तो इन स-, इन सभी शेयर में आपको क्या स्टॉप लॉस, क्या टारगेट दिखाई दे सकते हैं, हर एक बात पर हम यहाँ पर डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी यहाँ पर कर सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर डेली बेसिस पर उन स्टॉक्स के बारे में बात करते हैं जहाँ पर हमको तेज़ी की उम्मीद दिखाई देती है। तो चलिए बिना समय गवाए यहाँ पर हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि एच बी एल पावर के शेयर में आखिर इतनी तेज़ी क्यों दिखाई दे रही है। तो अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि उड़ीसा के बालासोर में तीन ट्रेनों की भीषण टक्कर हुई थी, जिसमें करीब करीब जो 280 लोगों की मौत और 900 से अधिक लोग घायल होने की आशंका बताई जा रही है। ये सिर्फ ऑफिशियल आंकड़े हैं, रियल में इससे ज़्यादा भी आंकड़े यहाँ पर क्रॉस होते हुए नज़र आ सकते हैं हमको। तो अब यहाँ पर हुआ क्या है कि आपने सुना होगा कि कवच का आप लोग बहुत शब्द सुन रहे होंगे कि कवच अगर यदि होता तो शायद ये भीषण जो हादसा हुआ ये टल गया होता। अब कवच का यहाँ पर अगर आप मतलब देखें तो कवच के बारे में आप गूगल पर सर्च कर लीजिएगा, मैंने यहाँ पर डिटेल दे रखी है, आप चाहो तो उसको भी यहाँ पर जाकर कर देख सकते हो। अब यहाँ पर अगर हम बात करें कवच काम कैसे करता है, देखिए कवच एक ऐसा सिस्टम है जिसे हर स्टेशन पर एक किलोमीटर की दूरी पर इंस्टॉल किया जाता है। इसके साथ ही इसे ट्रेन ट्रैक और रेलवे सिग्नल सिस्टम में भी इंस्टॉल किया जाता है। यह पूरा सिस्टम एक दूसरे कंपोनेंट से अल्ट्रा हाई रेडियो फ्रिक्वेंसी के ज़रिए कम्युनिकेट करता है, जिससे ड्राइवर अलर्ट हो जाता है और यहाँ पर आपको अलर्ट भेजने के बाद फिर ट्रेन को बॉक्स को वो कंट्रोल करने लगता है और हादसा जो भी बड़ा होता है वो टल जाता है। अब ये न्यूज़ देखिए यहाँ पर क्या कनेक्ट करती है एच बी एल पावर से। तो अगर आपने आज का एक आर्टिकल देखा होगा कि Kavach train system in spotlight, Kernex micro systems, H B L power systems share rally up to ten percent. अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर एक आर्टिकल देख सकते हैं, आपका इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल है। यहाँ पर लिखा है, साफ शब्दों में लिखा है कि कवच को भारतीय रेलवे के तहत अनुसंधान डिज़ाइन और मानक संगठनों द्वारा H B L power systems, Kernex micro system और एक और कंपनी है जो अनलिस्टेड है जिसका नाम मेघा सर्वो ट्राइब्स है, उसके साथ विकसित किया गया था। अब देखिए जब ये हादसा हुआ है तो इसके कारण क्या है कि ये जो भी कवच है ज़्यादा कोशिश करी जाएगी कि जल्द से जल्द ये काम पूरा किया जाए, जिसकी वजह से जो, जो भी ये शेयर हैं सिर्फ एच बी एल पावर ही नहीं, कर्नेक्स माइक्रो सिस्टम में भी हमको ज़बरदस्त तेज़ी दिखाई दी है।
आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बीते पाँच दिनों में इस स्टॉक के अंदर भी हमको 23 परसेंट की तेज़ी दिखाई दी है और ये स्टॉक इवन यहाँ पर आप अगर देखें तो सर्किट में चलना स्टार्ट हो गया है। पाँच परसेंट का सर्किट है तो यहाँ पर पाँच सर्किट, पाँच परसेंट का सर्किट लगता हुआ इस स्टॉक में भी हमको दिखाई दिया है। तो देखिए यही एक सबसे बड़ा कारण है कि आपको एच बी एल पावर के शेयर्स में हमको उतनी ज़बरदस्त तेज़ी दिखाई दे रही है। अब आपके मन में एक प्रश्न आ सकता है कि सर ये तेज़ी कहाँ तक जा सकती है, तो इस बात को भी एक बार हम यहाँ पर डिटेल से चर्चा कर लेते हैं। एच बी एल पावर में अगर आप मैक्सिमम चार्ट पैटर्न को ओपन करते हैं तो यहाँ पर स्टॉक में ज़बरदस्त अपसाइड के मूवमेंट दिखाई दिए हैं हमको काफ़ी समय बाद, और यहाँ पर स्टॉक में नया हाई लगता हुआ दिखाई दिया है। आज का एक अहम लेवल है जिसको नोटिस करना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप आज का हाई देखें तो यहाँ पर 139.40 का इसका हाई लगता हुआ दिखाई दिया और यहाँ पर जो स्टॉक ने क्लोजिंग दी है वो हमको दी, दी है 136 रुपीज़ के ऊपर। ये अपडेटेड प्राइस नहीं है, आप अपने जो भी आपके ब्रोकरेज हाउस हैं उस पर देख लीजिएगा, वहाँ पर आपको प्राइस 136 के दिखाई देंगे। तो देखिए यहाँ पर एक जो क्रूशियल इसका एक रेजिस्टेंस इस स्टॉक में रहने वाला है वो है 137। आज देखिए जैसे ही स्टॉक ने 139 का हाई लगाया उसके बाद क्लोजिंग दी है 136, तो यहाँ पर एक मेजर रेजिस्टेंस है 137 के ऊपर। तो जो भी फर्दर तेज़ी इस स्टॉक में है इस लेवल पर अगर स्टॉक सस्टेन करता है, यानी कि 137 से लेकर 140 तक अगर ये स्टॉक होल्ड करता है तभी आपके आपको इस स्टॉक के अंदर फर्दर अपसाइड के मूवमेंट दिखाई दे सकते हैं। बात अगर हम करें इस कंपनी के फंडामेंटल्स की, तो कंपनी ने हाल ही में अपने जो भी इनके रेवेन्यू हैं, जो इनके प्रॉफिट हैं, उसको थोड़ा सा बेहतर किया है। तो एक ये भी रीज़न है कि यहाँ पर कंपनी के शेयर में हमको अपसाइड के मूवमेंट दिखाई दिए। लेकिन अगर आप ओवरऑल एक अ, हमारा बात करें फंडामेंटल्स की, तो ये कंपनी फंडामेंटली उतनी स्ट्रांग नहीं है। लेकिन हाँ, क्योंकि यहाँ पर अभी न्यूज़ है तो न्यूज़ बेस के कारण यहाँ पर स्टॉक चर्चा में बना हुआ है। वहाँ पर अगर हम बात करें प्रमोटर की, तो प्रमोटर के पास 59% की हिस्सेदारी है। जो भी यहाँ पर एफ I eyes थे, ज़बरदस्त यहाँ पर उनके पास पोजीशन थी, आप देख सकते हैं करीब करीब 11% की हिस्सेदारी रहा करती थी 2021 दिसंबर के महीने में। उसके बाद हर एक यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वार्टर में यहाँ पर इन्होंने प्रॉफिट बुकिंग करी है और 1% से भी कम की हिस्सेदारी अभी यहाँ पर टी I S के पास, माफ़ करिएगा, एफ I I S के पास दिखाई दे रही है। डी I S के पास भी काफ़ी अच्छी यहाँ पर शेयर्स के हिस्सेदारी थी, लेकिन जैसे ही जैसे यहाँ पर देखिए स्टॉक के प्राइस में तेज़ी दिखाई दी तो उन्होंने यहाँ पर सारा प्रॉफिट बुक कर लिया। अब आप यहाँ पर देखिए कि सारा शेयर बाय किसने किया है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो रिटेल निवेशक हैं उनके पास मात्र 21% की हिस्सेदारी थी, जो कि बढ़कर कर 40% की हो गई है। तो एच बी एल पावर को मैंने मल्टीपल टाइम अपने इस चैनल के ऊपर कवर भी किया है, जहां पर मैंने आप लोगों से क्लियरली बोला था कि लॉन्ग टर्म नहीं, लेकिन हाँ स्विंग ट्रेड के लिए आप ज़रूर यहाँ पर इस स्टॉक में जा सकते हो।
सात दिन पहले ही हमारा एक वीडियो आया था एच बी एल पावर के ऊपर, जिसमें मैंने जो टारगेट आपको बताए थे वो टारगेट ऑलरेडी अचीव हो चुके हैं। तो Swing trading पे जो मेरा व्यू था उस पर हमारे टारगेट आ चुके हैं। तो अब यहाँ पर हम फर्दर इस स्टॉक के अंदर एग्जिट करने की सलाह देते हैं आप लोगों को। लेकिन हाँ, अगर आप रिस्की ट्रेडर्स हैं तो आप अपने रिस्क के अकॉर्डिंग यहाँ पर इस स्टॉक को होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। मैं आपको कुछ लेवल यहाँ पर क्लियर कर दे रहा हूँ। अगर आपका व्यू यहाँ पर लॉन्ग टर्म का है तो आपको इस स्टॉक के अंदर एक स्टॉप लॉस मेंटेन कर कर चलना होगा एक सौ सात रुपये का। और अगर आपने यहाँ पर शॉर्ट टर्म का व्यू बनाया हुआ है तो आपको एक यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर का एसएल रखना होगा एक सौ सोलह रुपये का। इस एसएल के साथ ही आप इस स्टॉक में ट्रेड करें, अन्यथा आप इस स्टॉक से दूरी बनाकर रख सकते हैं। उसके अलावा अगर आप Swing trading के लिए कोई स्टॉक देख रहे हैं तो यहाँ पर पहला स्टॉक हमारा रहने वाला है स्पाइक। स्पाइक में अगर आज के दिन की बात करें तो अच्छे खासे वॉल्यूम ये हमको इस स्टॉक में दिखाई दिए। और यहाँ पर अगर आप कैंडल देखें तो काफ़ी शानदार कैंडल यहाँ पर हमको बनती हुई नज़र आई है। वॉल्यूम भी आप देख सकते हैं यहाँ पर, थोड़ा सा एक मिनट ये देखिए, आपको बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं इस स्टॉक के अंदर। तो यहाँ पर आप चाहो तो करंट प्राइस जो इसका चल रहा है सिक्सटी एट रुपीज़ थर्टी पैसे, इस प्राइस पर आप इस स्टॉक को बाय कर कर यहाँ पर चल सकते हो। टारगेट जो यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं इस स्टॉक के अंदर, वो यहाँ पर पहला टारगेट आपका रहने वाला है सेवेंटी टू रुपीज़ का। और उसके बाद अगर इस लेवल को ये सस्टेन करता है, होल्ड करता है, तो आपको इस स्टॉक के अंदर सेवेंटी सिक्स से लेकर एटी तक के टारगेट भी ईजिली दिखाई दे सकते हैं। स्टॉप लॉस ज़रूर आप लोगों को यहाँ पर रखना है। स्टॉप लॉस यहाँ पर मेंशन कर दे रहा हूँ मैं आप लोगों के सामने सिक्सटी फाइव रुपीज़ का। तो सिक्सटी फाइव के असल के साथ आप इस स्टॉक को चाहो तो अपने वॉच में ऐड कर कर चल सकते हैं और चाहो तो आप इसके अंदर ट्रेड भी ले सकते हैं अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह के बाद। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टॉक आता है हमारा स्कीपर, एक पाइप की कंपनी है। इसको हमने अपने जो भी हमारे प्रीमियम मेंबर्स हैं, आप सभी को पता होगा कि हमारी एक सर्विस चलती है, वहाँ पर सेवेंटी रुपीज़ से प्राइस से स्टॉक को हम लोग दिलाते चले आ रहे हैं। तो आज के दिन की बात करें तो इसके अंदर भी अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ स्टॉक में हमको अच्छे खासे लेवल भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। इस स्टॉक की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर देखिए, अगर यहाँ पर इसका एक जो मेजर सपोर्ट दिखाई दे रहा है हमको वन हंड्रेड टेन का, जहाँ पर स्टॉक ने सपोर्ट दिया और उसके बाद अच्छी खासी कैंडल्स अगर आप यहाँ पर देखें, थोड़ा सा अगर जूम करके आप यहाँ पर देखिए तो ये आप देख सकते हैं, देखिए काफ़ी अच्छी यहाँ पर कैंडल हमको बनती नज़र आ रही है। तो अगर इस स्टॉक की बात करें तो इस स्टॉक के अंदर आपको जल्द ही वन ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ तक के टारगेट ईजिली दिखाई दे सकते हैं। स्टॉप लॉस यहाँ पर आप अगर आप यहाँ पर देखें, इसका जो लो है एक सौ ग्यारह रुपये का, ये तो मैं बिल्कुल भी सलाह नहीं दूंगा आप लोगों को, क्योंकि यहाँ पर हम स्विंग ट्रेड कर रहे हैं, लॉन्ग टर्म का व्यू है तो ज़रूर आप यहाँ पर एक सौ दस रुपये का स्टॉप लॉस लेकर यहाँ पर चल सकते हैं। तो शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पर क्योंकि हम स्विंग ट्रेड कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको वन हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ का एक एस एल मेंटेन कर कर चलना है। टारगेट आपके वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ तक के ईजिली यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो ये आप हो गया आपका सेकंड स्टॉक। एक और स्टॉक है यहाँ पर मुंजल ऑटो।
मुंजल ऑटो में भी आज हमको काफ़ी शानदार यहाँ पर वॉल्यूम दिखाई दे हैं, दिखाई दिए। वन डे कैंडल चार्ट पर अगर देखें तो आप चाहो तो इस स्टॉक को फिफ्टी टू रुपीज़ के करंट प्राइस पर बाय कर कर चल सकते हो, फिफ्टी टू रुपीज़ सिक्सटी पैसे। स्टॉप लॉस मेंटेन करना है आपको अगेन इस स्टॉक के अंदर भी पचास रुपये का, और जो यहाँ पर टारगेट दिखाई दे सकते हैं आपको फिफ्टी नाइन रुपीज़ तक के टारगेट आपको ईजिली दिखाई दे सकते हैं इस स्टॉक के अंदर। रिस्क बहुत छोटा है, रिवार्ड बहुत बड़ा है, तो ज़रूर यहाँ पर आप इन जो तीन स्टॉक्स मैंने डिस्कस किए हैं वो यहाँ पर आप लोग ऐड कर कर चल सकते हैं अपने पोर्टफोलियो के अंदर। तो एक और स्टॉक है यहाँ पर कैपासाइट। कैपासाइट की बात हमने करें तो मल्टीपल टाइम हमारा इस स्टॉक के ऊपर भी वीडियो आ चुका है और आज के दिन intraday के अंदर करीब चार से पाँच परसेंट की तेज़ी दिखाई दी। इस स्टॉक ने भी पिछले कुछ दिनों से अच्छे खासे रिटर्न दिए हैं और एक महीने में करीब करीब थर्टी एट परसेंट के रिटर्न इस स्टॉक ने बना कर कर दिए हैं। आज ही एक यहाँ पर एक न्यूज़ भी निकल कर आई है जहाँ पर इस कंपनी ने फंड रेजिंग की बात कही है, जिसकी वजह से आज हमको ज़बरदस्त तेज़ी भी इनके शेयर में आती हुई दिखाई दी है। अब इस स्टॉक की बात करें अगर तो इस स्टॉक में मैं बहुत ज़्यादा बुलिश हूँ और मैंने आप सभी को बताया हुआ है कि इस स्टॉक को मैं अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा बनाकर रखा हुआ है। मैंने इस स्टॉक के अंदर मैंने जो टारगेट रखा है अपना 200 का रखा है। उसके बाद अगर इस लेवल को क्रॉस करता है तो नेक्स्ट टारगेट आपको दो सौ बीस रुपीज़ रखा यहाँ पर मैंने स्टॉक के अंदर यहाँ पर रखा हुआ है। तो आज यहाँ पर देख सकते हैं Capacite Infra hits 52 week high on plans to raise fund strong volumes. तो अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ यहाँ पर स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया है और नया 52 वीक है यहाँ पर हाई भी लगता हुआ दिखाई दिया है। तो अगर आप भी कैपासाइट के शेयर को होल्ड कर रहे हैं तो आपको जो टारगेट मैंने यहाँ पर बताएं उसको यहाँ पर आप मेंटेन कर कर चल सकते हो। इसके पूरे एनालिसिस चाहिए तो ऑलरेडी मैंने अपने चैनल के ऊपर इसके वीडियो को बनाकर रखा हुआ है, नहीं देखा है जाकर देख लीजिए, बहुत कुछ यहाँ पर आप लोग सीखने भी वाले हैं। तो आज के अपने इस वीडियो को यहीं पर हम वाइंड अप करते हैं, मिलते हैं कल एक नए शेयर के साथ नए एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।